जय माता दी friends, welcome to my channel. Friends, इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मकर संक्रांति के दिन आप चौदह दीपक का दीपदान कैसे करें। आपको ये दीपक के दीपदान कहाँ पे करने हैं, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। सबसे पहले आपको चौदह दीपक लेने हैं। ये दीपक आप इस तरह के मिट्टी के दीपक भी ले सकते हैं या फिर आप आटे के दीपक ले सकते हैं, पीतल के, तांबे के दीपक भी आप ले सकते हैं। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो भी दीपक आप लें, दीपक नए यानी कोरे होने चाहिए, पहले से यूज किए हुए दीपक नहीं लेने हैं। ये मैंने मिट्टी के चौदह कोरे दीपक लिए हैं, जिनको मैंने पानी में धोकर के साफ कर लिया है। अब हमें चाहिए होंगी चौदह रुई की बाती। आप चाहें तो इस तरह की रुई की बाती भी गोल वाली बना सकते हैं या फिर आप लंबी बाती के दीपक भी बना सकते हैं। इसके बाद आप घी के दीपक भी जला सकते हैं। यदि आप घी के दीपक ना जलाना चाहें तो आप तिल के तेल के या फिर सरसों के तेल के दीपक जला सकते हैं। तिल के तेल के दीपक भी जलाना इस दिन बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि मकर संक्रांति के दिन तिल का दान विशेष माना जाता है। साथ ही मकर संक्रांति के दिन चौदह नंबर का भी विशेष महत्व होता है, इसलिए मकर संक्रांति के दिन चौदह चौदह चीज़ें दान की जाती हैं, चौदह दीपक का दीपदान भी किया जाता है। मकर संक्रांति से कई प्रकार के दान पुण्य का नियम लिया जाता है, तो उनका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप यह वीडियो देख सकते हैं। यदि आपने घी के या फिर सरसों के तेल के दीपक बनाए हैं तो आपको उसमें थोड़ी-थोड़ी तिल डालनी होगी। ये तिल आप काले या सफ़ेद दोनों प्रकार की डाल सकते हैं। और यदि आपने तिल के तेल से दीपक बनाए हैं तो आपको इसमें तिल डालने की आवश्यकता नहीं है। तो मैंने ये दीपक सभी घी से बनाए हैं, तो मैंने इसमें काली और सफ़ेद दोनों ही प्रकार की तिल डाल दी है। आप केवल एक प्रकार की काली या सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इन सभी दीपक को एक साथ भी प्रज्वलित कर सकते हैं, वरना आप थोड़े-थोड़े दीपक करके भी इन सभी दीपक को प्रज्वलित कर सकते हैं। अब हम जान लेते हैं ये सभी चौदह दीपक का दीपदान हमें कहाँ-कहाँ करना चाहिए। तो सबसे पहला दीपक हमें अपने घर के मंदिर में अपने ठाकुर जी के सामने रखना चाहिए। इसके बाद दूसरा दीपक आप अपने घर की रसोई घर में रखिएगा, क्योंकि रसोई घर में माता अन्नपूर्णा का वास होता है, तो आप अपने घर की रसोई में भी दीपदान अवश्य करें। इसके बाद तीसरा दीपदान आपको अपने घर की दहलीज पर करना चाहिए। चौथा दीपदान हमें तुलसी माता के वृक्ष के नीचे करना चाहिए। पांचवा दीपदान हमें दक्षिण दिशा में अपने पितरों के नाम से करना चाहिए। दक्षिण दिशा में आप आटे से, हल्दी से या फिर रोली से स्वास्तिक का चिन्ह बनाना, वहां पर दीपदान करें। छठा दीपक हमें आकाश के नीचे अपनी छत पर या बालकनी में या फिर घर के आंगन में करना चाहिए। इसके बाद सातवें दीपक का दीपदान हमें शिवालय में भगवान भोलेनाथ के सामने करना चाहिए।
फ्रेंड्स, बाकी दीपदान आप बरगद के पेड़ के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे, आंवले के पेड़ के नीचे और केले के पेड़ के नीचे, समी के वृक्ष के नीचे और बेलपत्र के नीचे दीपदान कर सकते हैं। इसके अलावा आपको गौशाला में और नदी के किनारे या फिर किसी तालाब के किनारे दीपदान करना चाहिए। किसी कारणवश आपको ये सारे वृक्ष नहीं मिल पा रहे हैं, कोई नदी पर आप जाकर यह दीपदान नहीं कर सकते हैं, तो आप बाकी बचे हुए सभी दीपक का दीपदान किसी मंदिर में सभी भगवान के आगे कर सकते हैं, क्योंकि इन वृक्षों में, नदी तालाब में, गौ माता में हमारे इन्हीं परमपिता परमेश्वर और माता रानी का निवास होता है। जिस तरह से मेरे लिए सभी वृक्ष के नीचे जाकर दीपदान करना, नदी तालाब पर दीपदान करना संभव नहीं होता है, तो मैं सभी दीपक का दीपदान किसी मंदिर में जाकर के कर देती हूँ। आप भी इसी तरह से किसी मंदिर में जाकर के बाकी बचे हुए दीपक का दीपदान कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ये वीडियो उन लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा जिनको यह सारे वृक्ष, नदी, गौ माता की गौशाला और तालाब वगैरह नहीं मिल पाते हैं। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स, मकर संक्रांति के दिन आपको 14 दीपक का दीपदान किस प्रकार से करना चाहिए, यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी, हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, जय माता दी, हर हर महादेव।